हेलो गाइस, आज मैं आपको बतावगा कि आप BXR RAID RACING किसी भी इंड वीडिया के GTX Series में आप कैसे अनेबल कर सकती हैं, तो वीडियो को शुरू से लेकान तक जुरू देखें, तो चलिए शुरू करते हैं तो वीडियो को शुरू करना हो, जिनन अब तक मारे जाने को सब्सक्राइब नहीं कहता हैं, तो अन्वीडिया ने ऐफिशली GTX Series के लिए तो आज मैंने अपडेट कर लिया है, तो पहले मैं आपको बजा दो कौन गुल से ग्राफिकार यह सपोर्ट करता है, तो मिनिमम आपके बाद GTX 1060 होना चाहिए, 6GB वेरियन्ट, तो मेरा लैप्टॉप के अंदर GTX 1060 6GB वेरियन्ट है, GDDS 5 वाला, तो उसके उपर वले जि तो मेरा 6GB है, तो आपको यह एप डाउन्ट करना पड़ेगा, जो कि यह है, G-Force Experience, जो कि एट वीड़ा का अफिशल अप है, जिससे आपको उसके ड्राइवर से गर अपडेट कर सकती है, तो उसके पर मैंने और वीडियो मनाई हुए, कि यह से आपको इस्टॉल करना है, क तो मैंने लेटस इस्टॉल किया है, तो मैंने अभी इसे इस्टॉल कर लिए है, तो आपको यहाँ पर अपडेट करना है, तो आपको अपडेट शो हो जाएगी, अगर आपको अपडेट नहीं शो होती, तो यहाँ पर आपको 3.0 पर जाना है, तो यहाँ पर आपको गेम ड क्लिक करने आपको अपडेट करेंगे अपको अब्डेट को है चीप देख सकती है 425 अब्डेट कर लेना इसके बास इस्टॉल और इस्टॉल करने के बाद एक पर आपको रिस्टाट कर लेना अपने लैपटोप य्योपको तहँडों को पासे पता लगे यह नहीं हुआ तो उसके लिए हम Battlefield 5 ओपन करेंगे इसके अनेबल करके मैं आपको दिखाऊंगा क्योंकि जो Battlefield 5 है वो Ray Tracing को support करती है तो मैं आप उपन कर लेता हूं वो Game को तो हमने ओपन कर लिए Battlefield 5 तो हम जाएंगे इसकी Settings में जो की Mode के अंदर है तो उसके इनके Option में तो जाना है फिर वीडियो में फिर आपको जाना है एडवास सटिंग में तो यहां पे आप देश सकते हैं Option दीगी है डी एक्स बारा इनेबल और डी एक्सार इनेबल तो पहले इसको आपको आउन करना पड़ेगा तभी आपको अब यहां पर बता रहा है कि आपको रिंस्टार्ट करनी बड़े की गेम तो हम इसे पहले आउन कर लेते हैं और आप डी एक्सार को भी एनेबल कर लेते हैं तो अगर आपको ड्राइवर अब्डेट नहीं होगा तो आपको यह उप्शन हो एनेबल करने की आप्शन ही नही आपको गश्डार्ट को जाखने अर ऐसे च्रेको सकते हैं तो अमेरी तकी वीडो उसा है हुँआ कि वीडियो को लाइक कर दे शेर एकरा पने तक == रिंग नेये हैं निलते यकली वीडो में दख extreme HEY